कच्छु अगती से चल रहा सूरत रेलवे स्टेशन का पुनर विकास कार्यत दोकार्यकाल खर्चुने के बावजू प्लेटफॉर्म नमब चार बंद सूरत रेल्वे स्टेशन के पुनर विकास की तीवरगती से प्रगती के कारण प्लेटफॉर्म नंबर चार को यात्रियों की आवाजाही के लिए बंद कर दिया गया है पहले 90 दिनों के लिए बंद करने का फैसला लिया गया इसके बाद दो बार कार्यकाल बढ़ाया गया लेकिन इस समय विस्तार के बाद भी थेकेदार काम पूरा नहीं कर सका बारिश के कारण बीच बीच में कार्य बादित होता रहा दूसरी बार 30 सितंबर तक की मोनलत दी गई रेल्वे स्टेशन का प्लेटफॉर्म नंबर चार पिछले चार माह से बंद है प्लेटफॉर्म नंबर चार से खुलने वाली ट्रेनों को दोपहर से चलाया जा रहा है ठेकेदार ने 30 सितंबर तक काम पूरा करने का वादा क्या था लेकिन चून की दो एक्स्टेंशन के बावजूर काम पूरा नहीं हुआ इसलिए प्लेटफॉर्म अनिर्दिश्ट अवधी के लिए बंद रहेगा यानि अग्मी सुचना जारी होने तक अब 30 सितंबर तक काम पूरा नहीं हुने पर कंपणी में तीसरी बार एक्स्टेंशन मानगी है लेकिन इस बार ये कब तक बंद रहेगा इस बारे में कोई घोशना नहीं की गई है अब इसने घोशना की है कि प्लेटफॉर्म नंबर चार एक अनिर्दिश्ट अवधी के लिए बंद रहेगा यानि जब तक कोई अन्य नोटिस जारी नहीं किया जाता है अब सूरत रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर चार से रवाना होने वाली जो ट्रेने दोपहर से चलती थी वे ट्रेने अभी दोपहर से चलेंगी चून की दिवाली अब एक महीने दूर है इसलिए अठिरिक ट्रेने चलाए जाएंगी इसलिए प्लेटफॉर्म नंबर चार को जल्दी चालू कर दिया जाएगा ताजा खबर देखने के लिए देखते रहे स्टार न्यूजनिक्वब जैहिंग झालू कर देखने के लिए जाएगा